गैस सिलेंडर पर लिखे इस कोड का क्या मतलब होता है? और आपने रेल से सफर तो जरूर किया होगा और आपकी नजर इन बोर्ड्स पर भी गई होगी, लेकिन क्या आपको इनका मतलब पता है? ऐसे ही पांच रोचक Fact जो आपको जरूर जान लेने चाहिए। एलपीजी गैस सिलेंडर का इस्तेमाल लगभग सभी घरों में होता है। सिलेंडर पर एक खास कोड दिया जाता है, जिसका मतलब सीधे हमारी सुरक्षा से जुड़ा हुआ है। इस पर लिखे ये अंक हमें बताते हैं कि यह सिलेंडर कब तक के लिए वैलिड है। कोड अक्षर और नंबर के रूप में दर्ज होता है, जो कि सिलेंडर की एक्सपायरी डेट का बताता है। साल के बारह महीनों को चार भागों में बांटा गया है। ए का मतलब जनवरी, फरवरी और मार्च है। बी का मतलब अप्रैल, मई और जून। सी से जुलाई, अगस्त और सितंबर है। डी का मतलब अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर से है। जैसे कि इस सिलेंडर पर ए सत्ताईस लिखा हुआ है, जिसका मतलब है यह सिलेंडर जनवरी, फरवरी या मार्च में साल 2027 तक वैलिड है। ऐसे ही आप किसी भी सिलेंडर के ऊपर लिखे कोड को देखकर जान सकते हैं कि उस सिलेंडर की एक्सपायरी डेट क्या है। अब बात करते हैं रेलवे से सफर के दौरान Train की पटरी के किनारे दिखने वाले इन साइन बोर्ड्स के बारे में। कभी आपने सोचा है ये डब्ल्यू और एल के बोर्ड किस बात का संकेत देते हैं और ये सीफा क्यों लिखा होता है? दरअसल ये Train ड्राइवर को एक खास संकेत देते हैं। ये बोर्ड देखते ही ड्राइवर समझ जाता है कि इस इलाके में पहुंचने पर उसे हॉर्न जरूर बजाना है। सीफा इसका हिंदी रूप है, जिसका मतलब है सीटी बजाओ फाटक। इसके अलावा Train के डिब्बों पर लिखे इस यूनिक कोड पर भी नजर आपकी जरूर गई होगी। ऐसे नंबर आपको लगभग सभी ट्रेनों में दिख जाएंगे। ये पांच अंकों के नंबर होते हैं। इन पांच अंकों के शुरुआती दो अंक साल को दर्शाते हैं, यानी ये दो नंबर बताते हैं कि किस साल में ये कोच बनाया गया था। इसके अलावा आखिरी तीन नंबर दर्शाते हैं कि किस प्रकार का कोच है। अगर नंबर एक से दो सौ के बीच है तो वह ऐसी कोच है। अगर आखिरी के तीन अंक 200 से 400 के बीच है तो वह स्लीपर कोच है। अगर संख्या 400 से 600 के बीच है तो वह जनरल कोच है। इसके बाद अगर यह संख्या 600 से 700 के बीच है तो वह कोच चेयर कार है। 700 से 800 के बीच की संख्या सिटिंग और लगेज के लिए मानी जाती है, यानी ये वे डिब्बे हैं जिनमें सामान रखा जाता है। वहीं क्या आपने कभी ध्यान दिया है सड़क के किनारे लगे इन मील के पत्थरों के ऊपरी कलर पर? ये अलग अलग क्यों होते हैं? अक्सर आपने हरे, पीले और काले रंग के इन पत्थरों को जरूर देखा होगा। दरअसल ये हमें जानकारी देते हैं कि आप किस रोड पर चल रहे हैं। अगर आपको ऊपरी हिस्से पर पीला रंग दिखता है तो समझ जाइए आप किसी राष्ट्रीय राजमार्ग पर चल रहे हैं, यानी नेशनल हाईवे है। अगर ऊपरी हिस्सा हरे रंग का है तो वह राज्य राजमार्ग यानी स्टेट हाईवे है। इसी प्रकार अगर काले, नीले या सफेद रंग का पत्थर दिखाई दे तो समझ जाइए आप किसी बड़े शहर या जिले में आ गए हैं। अक्सर आपने नई गाड़ियों में नंबर प्लेट पर एएफ लिखा हुआ जरूर देखा होगा, जिसका मतलब है अप्लाइड फॉर, यानी गाड़ी के परमानेंट नंबर के लिए रजिस्ट्रेशन किया गया है।